Friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम एक INFOSYS कंपनी के बारे में बात करेंगे। एक आर्टिकल निकला यहाँ पे गूगल में, यहाँ पे मनी कंट्रोल में। अगर मनी कंट्रोल में जाएंगे, अभी देखते हैं, यहाँ पे देखिए मनी कंट्रोल में एक आर्टिकल निकला था। ये निकला था जून 20, 2018 को। 25 years since listing 100 Infosys share brought in 1993 could have turned into ये crorepati. अगर इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे तो इसका एक एनालिसिस करते हैं, इसका एक हम एक केस स्टडी देखते हैं, तो इस हिसाब से हमारा वेल्थ कितना बनता अगर हम longterminvestment करते हैं। क्योंकि ये जो बात बोला हुआ है यहाँ पे पूरा मतलब एग्जाम्पल दिया हुआ है, ये longterminvestment को लेके दिया हुआ है। अगर कोई अच्छा सा बिजनेस को हम 20 साल 30 साल तक अगर होल्ड कर होल्ड करके चलते हैं, उसमें कंपनी जो बोनस इशू करता है, कंपनी जो स्प्लिट इशू करता है, तो उस हिसाब से वो कंपनी में अगर हम लोग एक लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करके चलते हैं, हमारा वेल्थ एक्चुअल कितना बनता है, मतलब कितना टाइम्स बनता है, ताकि उस हिसाब से हमारा वेल्थ उस हिसाब से जनरेट होता है। यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ है, वो एग्जांपल को मैंने यहाँ पे एक्सेल में लिया हुआ है, मैं आपको उस चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में मैंने बनाया हुआ है, यहाँ पे कंपनी का नाम INFOSYS हुआ और इन्वेस्टमेंट ईयर जब इन्वेस्टमेंट हुआ था ये आर्टिकल आर्टिकल के हिसाब से 1993 को जब कंपनी का आईपीओ आया था उस टाइम पे किसने इन्वेस्टमेंट किया होता तो दस हज़ार रुपये में उसको 100 share मिले होते, कंपनी में 100 शेयर्स मिले होते दस हज़ार रुपये में। तो दस हज़ार रुपये के हिसाब से 100 share मतलब पर share उसका 100 रुपीज़ के हिसाब से आया। तो 1993 को जो फेस वैल्यू था 10 रुपीज़ था, कंपनी का फेस वैल्यू होता है, फेस वैल्यू 10 रुपीज़ था। तो 90 यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है in 1994 company declared bonus one is to one, investor receive 200 share. यहाँ पे जब कंपनी ने बोनस दिया तो बोनस देने के बाद में क्या होता है, share का रेशियो अगर वन इज टू वन होता है तो उस हिसाब से बोनस आपको जब मिलता है आपका share डबल हो जाता है। यहाँ पे जब 93 को 100 share था, कंपनी 1994 को जब bonus one is to one issue किया, वहाँ पे बोनस share के हिसाब से आपको 100 share एक्स्ट्रा मिला, तो आपका टोटल 200 share हो गया। तो अगर 97 को जाएंगे, 97 को जाके देखते हैं, company declare one is to one bonus, investor received 400 share. फिर 97 को कंपनी ने फिर वहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट हुआ, रिजर्व बढ़ा, उस हिसाब से कंपनी ने फिर इन्वेस्टर को फिर से share डबल किया, मतलब बोनस दिया। बोनस जब इशू किया तो उस हिसाब से share फिर वन इज टू वन के हिसाब से फिर डबल हो गया, 400 share हो गया। तो इसे फिर नाइनटीन नाइनटीन को, 99 को कंपनी फिर से इन्वेस्टर को फिर से बोनस दिया। जब बोनस दिया वन इज टू वन के हिसाब से 400 से फिर 800 हो गया। फिर वही 99 को कंपनी ने फिर से स्प्लिट किया। जब फेस जब स्प्लिट करता है कंपनी, फेस वैल्यू के ऊपर में स्प्लिट होता है। जब फेस वैल्यू के हिसाब से स्प्लिट हुआ, फेस वैल्यू पहले टेन रुपीज़ था। तो टेन रुपीज़ को कंपनी ने क्या किया, फेस वैल्यू को फाइव कर दिया, तो मतलब स्प्लिट कर दिया। तो उस हिसाब से फाइव वैल्यू, फाइव फेस वैल्यू के हिसाब से तो टोटल share फिर से डबल हो गया। तो 800 जो share था वो 1600 हो गया। फिर जब 2004 को कंपनी ने डिसाइड किया फिर से बोनस देने के लिए, बोनस फिर उस टाइम पे कंपनी ने कैसा दिया, वन इस टू थ्री का बोनस दिया। मतलब जिसके पास में एक share था कंपनी ने और तीन share दिया, इसका मतलब चार share हो गया। तो यहाँ पे उनके पास में 1600 शेयर्स था। जब 1600 शेयर्स था, जब कंपनी ने थ्री बोनस एक्स्ट्रा इशू किया तो मतलब 6400 share हो गया टोटल। तो फिर से कंपनी ने 2006 को फिर वन इस टू वन का बोनस दिया। जब 2006 को कंपनी ने वन इस टू वन का बोनस दिया तो टोटल share जो था टोटल हो गया 12,800 शेयर्स। फिर से क्या हुआ, फिर से कंपनी ने यहाँ पे बोनस इशू किया वन इस टू वन के हिसाब से यहाँ पे 2014 को। जब 2014 को कंपनी ने वन इस टू वन का बोनस दिया, टोटल share हो गया उनके पास में 25,600। तो फिर से कंपनी ने क्या किया है, 2015 को फिर से बोनस इशू किया है वन इस टू वन के हिसाब से। तो उनके पास में फिर क्या हुआ, फिर डबल हो गया share. मतलब उनके पास में two twenty five thousand six hundred था, कंपनी ने फिर से इशू किया बोनस तो fifty one thousand two hundred share हो गया। तो फिर से जब जाके देखेंगे 2018 को कंपनी ने जब वन इस टू वन का फिर से इशू किया तो यहाँ पे उनके पास में फिर से डबल हो गया। मतलब उनके पास में था fifty one thousand two hundred, company ने इशू किया fifty one thousand two hundred, तो टोटल उनका share हो गया one lakh two thousand four hundred shares. यहाँ पे जो हिसाब दिया हुआ है वो ये 2018 को निकला था, उसके बाद में बोनस इशू हुआ है। तो ये जो एग्जांपल है तो उसके बाद में हमने एक्सेल में बनाया है। तो इस हिसाब से देखा जाएगा तो हमारा वेल्थ कितना बना है। अभी उस टाइम पे हमारे पास में अगर हम ओपन मार्केट से 100 share उस टाइम पे लिए थे, अभी हमारा share बोनस के कारण से तो अभी एक लाख दो हज़ार चार सौ share हो गया। इससे अगर ओपन मार्केट से हम जाके ख़रीदेंगे, ऐसे खरीद नहीं सकते हैं, क्योंकि कोई इतना share कैसे हम खरीद सकते हैं एज ए रिटेलर। हमारे पास में इतना पैसे कहाँ होता है। ये जो होता है वेल्थ क्रिएशन, ये बोनस और स्प्लिट के कारण से होता है। अगर लॉन्ग टर्म के लिए हम किसी एक अच्छा कंपनी में इन्वेस्टमेंट करके चलते हैं, कंपनी जब कंपनी का बिजनेस इस हिसाब से बढ़ता है वो उसी हिसाब से इन्वेस्टर को तो उनको अपना ग्रोथ में शामिल कर लेती है, तो उस हिसाब से उनको बोनस देती है, स्प्लिट देती है, उस हिसाब से उनका वेल्थ भी बनता है। तो हम ऐसे रिटेलर होके ऐसे इतना share कहाँ से खरीद सकते हैं, मतलब इसके लिए एक लाख share हम कहाँ से खरीद सकते हैं। आज के अगर इस हिसाब से अगर हम कैलकुलेशन करेंगे तो one lakh two thousand four hundred share आज का जो मार्केट वैल्यू है जाके देखते हैं। अभी देखिए, अभी 1650 का मार्केट वैल्यू चल रहा है। अभी मार्केट वैल्यू 1650 का हिसाब से अगर चल रहा है तो अभी 1650 का हिसाब से एक लाख दो हज़ार चार सौ share को अगर हम हिसाब करते हैं, एक मल्टीप्लाई करके देखते हैं, उसी हिसाब से sixteen crore eighty nine lakh sixty thousand होता है।
तो मतलब 16 करोड़ 90 लाख रुपीज़ होता है, मतलब अभी का जो share का वैल्यू है। तो इस हिसाब से अगर हम निकाल के चलते हैं 28 ईयर हमने होल्ड किया, क्योंकि 93 को परचेज किया हुआ था उन्होंने, और जिन्होंने 98 को सॉरी 93 को परचेज किया हुआ है आईपीओ में, अभी तक अगर होल्ड करके रखा है तो 28 ईयर्स होल्ड किया, तो अभी उनका जो वेल्थ बना है सी ए जी आर 41.5% में। सी ए जी आर कैसे निकाला, यहाँ पे जो कैलकुलेटर है उसका लिंक दिया हुआ है, क्लियर टैक्स करके कैलकुलेटर है, तो वहाँ पे जब जाएंगे आप यहाँ पे कैलकुलेशन कर सकते हैं। यहाँ पे सी ए जी आर कैलकुलेटर पे गया, जाने के बाद में हमने किया यहाँ पे 10,000 हमारा बिगनिंग इन्वेस्टमेंट था, अभी टोटल 16.9 करोड़ जो 90 लाख है और 28 ईयर है, तो यहाँ पे इस हिसाब से निकल के आता है 41.557, तो मतलब 41.5 का सी ए जी आर रिटर्न मिला है। तो बहुत बेहतरीन रिटर्न है। अगर लॉन्ग टर्म के लिए कोई एक अच्छा सा कंपनी में अगर हम अच्छा सा इन्वेस्टमेंट करके रखते हैं तो हमारा वेल्थ कितना बनता है वो यहीं से आप देख लीजिए INFOSYS से। इससे बहुत सारा कंपनी है, कोई एक कंपनी नहीं है, आप जाएंगे बहुत सारा कंपनी आपको मिलेगा। आइसर मोटर देखिए, ठीक है, सेरा, सेरा सैनिटरी देखिए, इससे बहुत सारा कंपनी है तो जिसमें कि वेल्थ बहुत अच्छा से बना है। तो एक अच्छा सा बिजनेस में अगर वहाँ पे सपोज हमारे पास में 93 को इतना पैसे तो नहीं होता, 10,000 का वैल्यू भी उसी टाइम पे बहुत ज़्यादा होता है, तो हमने 10,000 रुपये इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाए, लेकिन 1,000 रुपीज़ अगर इन्वेस्टमेंट किए होते अभी हमारा वहाँ पे वन पॉइंट, तो वहाँ पे हमारा जो वेल्थ बनता 1.6 करोड़ का बनता, मतलब हमारा सॉरी वन, हाँ 1.6 करोड़ का बनता। अगर 16 करोड़ नहीं बन पाता लेकिन 1.6 करोड़ तो बन जाता। यहाँ पे जो डिविडेंड है, डिविडेंड आप देखिए कि अभी डिविडेंड उनको कितना मिल रहा है। यहाँ पे देखिए कॉर्पोरेट एक्शन में गया, जाने के बाद में यहाँ पे आप देखिए 2020 को जो डिविडेंड मिला था कितना मिला था। यहाँ पे साढ़े नौ रुपये का डिविडेंड पहले मिला था, पहला फर्स्ट हाफ ईयरली क्वार्टर में हाफ ईयरली रिजल्ट जब आया था वहाँ पे जब मिला था मई को, तो यहाँ पे देखिए 9.5 का जब पर share का हिसाब से डिविडेंड मिला था, उनके पास में कितना share होता, तो सॉरी यहाँ पे 2020 को जब यहाँ पे मई को जब डिविडेंड मिला था 9.5 के हिसाब से, तो उनके पास में 1 लाख share था, 1,02,000 share था। इस हिसाब से उनको जो डिविडेंड मिला था nine lakh seventy two thousand eight hundred rupees का डिविडेंड मिला था। उसके बाद में कंपनी ने फिर से अक्टूबर को इंटरिम डिविडेंड फिर से दिया, तो 12 रुपये पर share का हिसाब से, अगर 12 रुपये पर, पर share का हिसाब से इंटरिम डिविडेंड दिया तो यहाँ पे उनके पास में 1 लाख share था, 1,02,000, तो उस हिसाब से तो उनका जो फिर से डिविडेंड उनको मिला तो बारह लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड का डिविडेंड मिला। तो यहाँ पे 2020 को मतलब 2020 को उनको टोटल डिविडेंड जो मिला है 22 लाख का डिविडेंड ओनली मिला है। और अभी इसी साल देख लीजिए, अभी 2021 को उनको जो डिविडेंड मिला है मई को पंद्रह रुपये का डिविडेंड मिला है। पंद्रह रुपये का हिसाब से अगर डिविडेंड कैलकुलेशन किया जाए एक लाख share के ऊपर में, तो यहाँ पे उनको जो डिविडेंड मिला है तो पंद्रह लाख छत्तीस हज़ार का डिविडेंड उनको मिल चुका है 2021 में। अभी फिर से फिर कंपनी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, अभी अक्टूबर को फिर से डिविडेंड देगा। अगर फिर से पंद्रह रुपये का डिविडेंड मिलता है, फिर से पंद्रह लाख उनको मिल जाएगा डिविडेंड में। मतलब 2021 को उनको डिविडेंड में ही ओनली तीस लाख मिल गया। तो यही होता है डिविडेंड में। क्या है, डिविडेंड अपना खर्चा निकालता रहता है। वो डिविडेंड जो अपने को मिलेगा उसमें से हम अपना खर्चा निकालता रहेंगे। अगर हमारे पास में सरप्लस मनी है तो डिविडेंड को भी हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। वो पैसे जो मिलेगा हमारे को तीस लाख, हम फिर से कहीं पे डिविडेंड को इन्वेस्टमेंट करके अपना वेल्थ बढ़िया से बना सकते हैं। लेकिन ठीक है, अगर डिविडेंड हमें फिर अपना एक खर्चा के लिए निकालना है तो निकाल सकते हैं, लेकिन तीस लाख रुपये अभी डिविडेंड मिल रहा है हर एक साल में। तो यही होता है एक अच्छा सा कंपनी में अगर लॉन्ग टर्म के लिए हम अगर इन्वेस्टमेंट करके चलते हैं, अपना वेल्थ कितना बनता है ये मतलब इक्विटी क्लास में आप एक बार इसी कंपनी का एग्जांपल से देख लीजिए। जैसे काफ़ी सारा कंपनी है, आप आइसर मोटर जाएंगे, आइसर मोटर में कैसे देखिए, एच डी एफ सी बैंक में देखिए, एच डी एफ सी में देखिए, इससे बहुत सारा कंपनी है वेल्थ बना के दिया है। लेकिन उसके लिए आपको पेशेंस के साथ में होल्ड करना ज़रूरी है और लंबा टाइम तक होल्ड करना ज़रूरी है। जैसे ज़मीन लेके डाल देते हैं, पंद्रह बीस साल तक ज़मीन पड़ा रहता है, इसमें भी ऐसा ही है, पंद्रह बीस साल तक एक अच्छा सा एक देख लीजिए कंपनी, उसी में आप invest करके रहिए लॉन्ग टर्म के लिए, आपका अच्छा से वेल्थ बनेगा। हाँ ठीक है, हमारे पास में दस हज़ार रुपये उस टाइम पे नहीं होता, लेकिन एक हज़ार रुपये तो होता। अगर हमने एक हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करके रखे होते, अभी हमारा वन पॉइंट सेवन करोड़ बन जाता, और उसके साथ में डिविडेंड हमें तीस लाख रुपए नहीं मिलता, क्योंकि दस हज़ार रुपये हमने, हमने इन्वेस्टमेंट नहीं किए तो हमें तीन लाख तो मिलता। तो वही एक एग्जाम्पल था आपको बताने का। तो आप इसी हिसाब से जाके यहाँ पे देख सकते हैं, देख के यहाँ पे देखिए टिकट टेप में यहाँ पे अगर देखेंगे वो कंपनी का चार्ट को कितना बेहतरीन चार्ट है। अगर आप जाके देखेंगे अपना इन्वेस्टर को क्या रिटर्न दिया है, क्या गजब से रिटर्न दिया है। यहाँ पे यहाँ पे मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखिए, अभी तो ये चार्ट पैटर्न बल्कि 2000 से है, लेकिन और सात साल तो पुराना चार्ट पैटर्न रहेगा, क्योंकि ये एन एस ई से इसने यहाँ से आया है। तो इस हिसाब से कंपनी ने बहुत बेहतरीन रिटर्न दिया है। अगर लॉन्ग टर्म का स्टोरी पे अगर आप शामिल होते हैं कोई एक अच्छी सी कंपनी में, तो ऐसे ही आपको अच्छा सा रिटर्न मिल सकता है। मेरा बताने का वजह वही है, एक एक्सरसाइज करके वही आपको दिखाया। ये जो सारा जो डिटेल्स मैंने निकाला मनी कंट्रोल का साइड से निकाला है, आप देख सकते हैं। तो उसी हिसाब से आप जाके स्टडी करके अपना जो आइडिया है ग्रो कर सकते हैं। आप अगर चाहते हैं तो stock market में इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छा सा वेल्थ भी बना सकते हैं। तो मेरा बताने का वजह वही था, मतलब यहाँ पे भी वेल्थ बनता है अगर आप अच्छा सा कंपनी में अच्छा टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करके चलते हैं। ठीक है फिर फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, अगर थोड़ा सा मोटिवेशन मिला है वीडियो देख के, मैं चाहता हूँ ये वीडियो को आप लाइक कीजिए और share कीजिए। अगर आप नया है तो ये इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।